हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने एक प्यारे से यूट्यूब चैनल anoop study में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे प्रश्न नंबर 10 से जो है प्रश्नों का सलूशन करना सिखाएँगे हम आपको कि कैसे जो है कि आपको सलूशन करना है। और हम लोग जो है कि न तक के प्रश्नों का कंप्लीट कर चुके हैं सलूशन कि कैसे जो है कि आपको जो है कि न तक के प्रश्नों का सलूशन कराया गया है। और हाँ, अभी तक आप उसे नहीं देख पाए हैं तो नीचे जो है कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं। प्रत्येक दिन का जो है कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और साथ ही आपको पीडीएफ लिंक भी दिया गया है कि आपको कोई भी क्वेश्चन जो बताया जा रहा है आपको किसी भी प्रश्न में आपको दिक्कत ना हो। तो चलिए इसमें बात करते हैं प्रश्न नंबर 10 का जो है कि पहला क्वेश्चन। ठीक है, प्रश्न नंबर 10 का क्या है पहला क्वेश्चन। जब हम लोग सॉल्यूशन करेंगे तो इसमें पहला क्वेश्चन में आपका पूछ क्या रहा है, देखिए पहला क्वेश्चन दे रखा है आपका, दे रहा है पहला क्वेश्चन कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये तो एक आपका फॉर्मूला है, आप लोग पिछली कक्षाओं में पढ़े होंगे कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का जब फार्मूला निकालना होगा ना, तो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का फार्मूला होता है एन कोष्टक में एन माइनस वन और डिवाइड बाई कितना, टू। यानी कि आपसे जो है कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योगफल आपसे पूछ रहा है तो आपका तुरंत होगा योगफल एन कोष्टक में एन माइनस वन और डिवाइड बाई कितना होगा, टू होगा। ठीक है, ये आपको कंफर्म हुआ। अब आप सोच रहे होंगे सर आप जो है फार्मूला द्वारा बताइए, तो फार्मूला द्वारा भी मैं बता देता हूं। तो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याएँ तो one plus two plus three plus four dash dash कहां तक कर रहा है, एन तक। ठीक है, तो योगफल के लिए क्या आपको क्या क्या पता होना चाहिए, ए बराबर वन हो जाएगा और डी जो सार्व अंतर है डी बराबर कितना हो गया, वन हुआ ना। इसके बाद आपका जो है कि एल, एल अंतिमा पद होता है तो एल बराबर एन है और योगफल निकालना है एन पदों का तो एस एन बराबर हो जाएगा एन बाई टू कोष्टक में ए प्लस क्या होता है फार्मूला एल। तो एन पदों का कह रहा है तो एन की जगह पर तो एन रह जाएगा, यानी कि एन बाई टू हो जाएगा, कोष्टक में ए की जगह पर वन हो जाएगा प्लस एल अंतिमा पद क्या है एन। तो हम लोग इसी को सजा कर लिख, लिख सकते हैं एन कोष्टक में N plus one divide by क्या टू। यानी कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग यदि आपसे कोई योगफल पूछता है तो आप तुरंत योगफल बताएँगे एन कोष्टक में n minus one divide by two. ये आपको कंफर्म हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद हुई कि ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है कैसे मैं सोल्यूशन आपके इस प्रश्न का कराया हूं। ठीक है, तो ये उम्मीद हुई समझ में आया। तो ये आपका आंसर फाइंड हुआ। ठीक है ना। हाँ, और वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो इसके बाद हम आपको लेकर चलते हैं दसवें नंबर का दूसरा, ये आपको कंप्लीट कंप्लीट जो है कि हुआ। ठीक है, अब जरा दूसरा समझिए क्या कह रहा है। ये तो आपका एक फार्मूला था, ठीक है ना, तो हम सिर्फ फार्मूला बता देंगे, आप लोग जो है कि उसी पे हल करेंगे।
देखिए अगला कह रहा है क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है श्रेणी दे रखा है दो चार छह। आपको स्क्रीन पे क्वेश्चन भी दिख रहा होगा, श्रेणी दे रखा है दो चार छह प्लस डैश डैश दे रखा है क्या, आ, अंतिम पद दे रखा है टू एन प्लस कितना है टू एन। तो कह रहा है कि के यन पदों का योग, के यन पदों का कितने पदों का योग फाइंड करना है फ्रेंड्स, यन पदों का आपसे योग पूछ रहा है कि यन पदों का योग क्या होगा। तो बहुत से सिंपल है, देखिए सबसे पहले अंतिम पद जब दे दिया तो अंतिम पद दिया तो एस एन बराबर होता है एन बाई टू कोष्टक में ए प्लस क्या होता है एल। और हाँ ये सब चीजें उन्हीं बच्चों को समझ में आएगा जो रेगुलर हमारे साथ जुड़ते हैं, ठीक है। प्रत्येक दिन का यदि आप वीडियो समझते हैं तो आपको जो है किसी भी प्रश्न का सोल्यूशन करने में आपको दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपको कंफर्म हुआ, ये आपका एक फार्मूला है एस एन बराबर एन बाई टू कोष्टक में ए प्लस एल, ठीक है ना। चलिए देखते हैं क्या क्या दे रखा है। पहला पद आपका ए का वैल्यू दो दे रखा है, स्टार वन डी बराबर आपका चार माइनस दो यानी कि दो दे रखा है। अंतिम पद जो यल होता है आपका टू एन दे रखा है, इतना कंफर्म है। अब देखिए तो एन पदों का योग कर रहा थे भैया, एस एन बराबर होता है फार्मूला एन बाई टू कोष्टक में ए प्लस क्या होता है एल, यही ना होता है। अब चलिए एन का वैल्यू एन है क्योंकि एन पदों का पूछ रहा है तो एन की जगह पर एन रहेगा, ए ए की जगह पर क्या है टू प्लस एल की जगह पर क्या है टू एन, इतना कंफर्म हुआ। देखिए दोनों में दो कॉमन है तो दो को बाहर निकाल दीजिए, डिवाइड बाई टू हो जाएगा, ये हो जाएगा वन प्लस एन, दो से दो क्या हुआ कट गया, तो ये हो गया एन कोष्टक में एन प्लस वन। उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया, ठीक है, कंफर्म है ना। ये आपका हुआ एन कोष्टक में एन प्लस वन, ये आपका योगफल फाइंड हुआ है, ये आपकी श्रेणी दे रखी है और कह रहा है कि एन पदों का यदि योग निकालना है तो आपका कितना होगा। ये कंफर्म हुआ कि आपको ये आपका जो आंसर फाइंड हुआ एन पदों का योग का एन कोष्टक में एन प्लस वन, ठीक है ना। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। देखिए अगला ये दसवें का नंबर का दूसरा था भाई, ये वन हो गया, दसवें नंबर का ये दूसरा था। अब हम आपको लेकर चलते हैं दसवें का तीसरे प्रश्न का सोल्यूशन क्या कर रहे हैं। देखिए तो दसवें के तीसरे में आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस फार्मूला रखिए कि फार्मूला आखिर में क्या होता है, ठीक है ना, बस उसी से हल कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बस फार्मूला डायरेक्ट रख दीजिए। आप देखिए तीसरे में कह रहा है कि प्रथम दे रखा है कि प्रथम n विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग। तो आप लोगों को पता होगा कि प्रथम n जो है विषम प्राकृतिक संख्याओं का यदि योग पूछता है तो आपका क्या होता है, n कह रहा है प्रथम n विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग तो आपका होता है n का स्क्वायर। ये तो आपका फार्मूला है, यानी कि प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं का योग आपका हो जाएगा n का क्या स्क्वायर, यानी कि आपका टोटल ये आंसर फाइंड होगा मेरे प्रिय छात्र। ये तो फार्मूला है, आप लिखेंगे कि प्रथम n विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग बराबर n का क्या स्क्वायर, ठीक है। तो ये तो फार्मूला रहा, आपको ये अच्छी तरह समझ में आया कि जो प्रथम n यदि विषम प्राकृतिक संख्याओं का यदि योग आपसे पूछता है मेरे प्रिय छात्रों तो आपका हो जाएगा n का स्क्वायर। कंफर्म है? एक बार हमें कमेंट करके जरूर बता दें कि ये आपको समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है ना। चलिए तो ये आपके दस तक के दस नंबर के तीन प्रश्नों का सोल्यूशन रहा। अब इसके बाद मैं आपको लेकर चलता हूं प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ, ठीक है। तो देखिए प्रश्न नंबर ग्यारह में क्या दे रखा है और क्या क्या आपसे पूछ रहा है, देखिए। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का पहला देखिए क्या कह रहा है, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है क्वेश्चन नंबर ग्यारह का पहला। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का पहला का इस श्रेणी में छ नौ बारह, ठीक है, छ दे रखा है, नौ दे रखा है और क्या बारह, डैश डैश दे रखा है ना। और ये कह रहा है कि कितने पदों का योगफल आपका इक्यासी होगा। देखिए कितने पदों का नंबर आपसे पूछ दिया ना इसमें, कितने पदों का योगफल इक्यासी होगा, तो इक्यासी योगफल दिया हुआ है, ठीक है। योगफल कितना दिया हुआ, इक्यासी। कितने पदों का नंबर आपसे पूछा है, तो यह एस एन बराबर दे दिया कितना, इक्यासी। जैसे आपको याद है ना कि बाईसवां पद यदि दो हो तो टी बाईस बराबर दो होता है, यदि इकतीसवां पद आपका चार हो तो टी इकतीस बराबर कितना होता है, वहां पद के लिए था ना। तो वहां पर इसी तरह से आपका यदि योगफल की बात करें तो कितने पदों का योग आपका इक्यासी होगा, तो नंबर पूछ रहा है ना, तो एस एन बार योग जब दे दिया तो समझिएगा कि एस एन का मान है, तो एस एन बराबर कितना हो गया इक्यासी, ठीक ना। वहां पद यदि आप प्रश्न देखे होंगे, वीडियो देखेंगे वहां पद वाला ना, तो आपको कंफर्म हो गया होगा कि इसमें क्या है आपका दिया है, ठीक है। चलिए, इसलिए मैं कहता हूं ना कि प्रतिदिन हमारे साथ जुड़े रहिए, लेकिन आप लोग मानते ही नहीं है, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो हाई हो गया एस एन बराबर तो इक्यासी दे दिया ना। अब इसमें पूछ रहा है कितने पदों का योग, तो यानी कि नंबर आपसे क्या कर रहा है, पूछ रहा है। तो अब देखिएगा मेरे प्यारी प्रिय छात्रों, यहाँ पर यदि अंतिमा पद दिया रहता तो तुरंत how formula लगा देते, लेकिन अंतिमा पद नहीं दिया है ना, तो अंतिमा पद नहीं दिया तब तो दूसरा फार्मूला लगाएंगे ना। तो एस एन बराबर हो जाएगा टू ए, नहीं मिस्टेक हो रहा है, ठीक है, एस एन बराबर हो जाएगा, हाँ एन बाई टू होता है, एस एन बराबर है एन बाई टू कोष्टक में two A plus N minus one into D, ये कंफर्म है, यानी एस एन बराबर हो जाएगा two A plus N minus one into D, ये कंफर्म है फार्मूला ना, ये तो मैं पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन मुझसे मिस्टेक हो गया है। चलिए तो देखते हैं प्रथम पद सार्वंतर क्या क्या दिया है। देखिए प्रथम पद आपका ए बराबर छह है, सार्वंतर डी बराबर नौ माइनस छह होगा कि नहीं होगा, बराबर कितना होगा तीन। और नंबर पूछ रहा था ना, तो आपका एन बराबर क्वेश्चन मार्क रखिए, एस एन बराबर आपका दे रखा है कितना भैया इक्यासी, ठीक है ना, यही ना दे रखा है। अब हम लोग हर हाल में नंबर फाइंड करना है। और हाँ ये भी देखिएगा, कभी भी हम लोग संख्या गिनते हैं, जैसे एक दो तीन चार गिनते हैं, तो हम लोग ऐसे नहीं गिनते कि माइनस एक माइनस टू माइनस थ्री, ऐसे नहीं ना, हमेशा एक दो तीन चार हमेशा प्लस में संख्या गिनते हैं, भले वो संख्या माइनस में जा सकती है, जैसे माइनस वन, जैसे हम लोग संख्या ऐसे काउंट करते हैं ना, जैसे one two three four five, इधर माइनस वन माइनस वन हो जाएगा, माइनस फाइव भी हो जाएगा, माइनस थ्री। तो ऐसे जब काउंट करेंगे one two three, one two three ऐसे ना गिनते हैं हम लोग, क्या minus one minus two minus three ऐसे करके गिनते हैं? नहीं ना। यानी कि कभी भी हम लोग संख्या काउंट करते हैं तो हम लोग प्लस में जाए, जैसे कोई भी हम लोग की पंक्ति है तो उसमें गिनेंगे तो एक दो तीन, यानी पहली पंक्ति दूसरी पंक्ति तीसरी, क्या ऐसे कहेंगे माइनस तीसरी पंक्ति माइनस दूसरी पंक्ति? नहीं ना, हमेशा संख्या जब भी काउंट की जाती है प्लस में हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। तो कभी भी हम लोग नंबर यदि माइनस में आएगा तो कभी भी संख्या का काउंटिंग माइनस में नहीं की जाती है, तो उसको हम लोग छोड़ देंगे, प्लस वाला जो होगा आपका वही लिया जाएगा। कंफर्म है। चलिए फार्मूला कहता है मेरे प्रिय छात्रों की एस एन बराबर होता है एन बाई टू कोष्टक में आपका होता है two A plus N minus one into का डी। अब एस एन है तो एस एन, एस एन का वैल्यू कितना है इक्यासी, यानी कि योगफल इक्यासी दे रखा है। N by two, two multiply A, A का वैल्यू क्या है छः प्लस नंबर आपको पता करना है वन इंटू डी, सार्वंतर कितने हैं तीन, तो ये हो जाएगा कितना, मल्टीप्लाई कराइए, ठीक है, तो यह हो जाएगा दो एकम दो हो जाएगा और दो अठे सोलह is equal to ये हो जाएगा नंबर कोष्टक में दो से इस मल्टीप्लाई का एन बचा ना, ठीक है, ये समझ में एक सौ बासठ एन कोष्टक में, ठीक है ना, जैसे मैं सोल्यूशन कराया हूँ पीडीएफ में मैं वैसे ही बता रहा हूँ, ठीक है ना, लेकिन इसमें दूसरा कुछ बता दूंगा तो आप कहेंगे कैसे इसमें हो गया है, दो छः के बारह प्लस इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका हो जाएगा थ्री एन माइनस क्या थ्री, ये हो जाएगा एक सौ बासठ is equal to, देखिए बारह में से तीन घटेगा कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा, नौ से एन में नौ एन, और ये हो जाएगा प्लस ये हो जाएगा तीन एन स्क्वायर, ये ठीक है ना। अब इसके बाद इसको जरा इधर भेज दीजिए तो इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में होगा, यानी कि नौ एन प्लस थ्री एन, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस कितना हो जाएगा एक सौ बासठ बराबर कितना ले लोगे जीरो। मैं इसको इधर भेजा हूं ना कि इसको इधर भेजा हूं, ठीक है ना, तो इधर बराबर इधर जीरो कर सकते हैं या उसी को मैं उधर लगा दिया हूं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इतना कंफर्म हुआ। इसके बाद देखिए तीन से डिवाइड कीजिएगा, तीन ये इस, आ, क्या है ये सजा लीजिए इसको, एन स्क्वायर है ना ये, तो एन स्क्वायर को पहले मैं यहाँ पर यहाँ पर रख देता हूँ, सजा लीजिए इसको तो हो जाएगा तीन, और सजाने के बाद डिवाइड भी कर सक, कर दीजिए, यहाँ पर पहले सजा लीजिए, यहाँ पर three N square plus nine N और माइनस एक सौ छब्बीस बराबर क्या जीरो, ठीक है ना। और तीन से सभी क्या कर दीजिए कटा दीजिए, तो यह हो जाएगा डिवाइड कर देंगे तो आपका हो जाएगा तीन का स्क्वायर सॉरी एन का स्क्वायर प्लस तीन तिली के कितना होगा नौ एन, हाई हो जाएगा माइनस तीन पचे पंद्रह आ तीन पचे पंद्रह तीन चौको बारह, यानी कि आपका हो जाएगा कितना चौवन बराबर कितना जीरो। तो यहाँ तक तो समझ में आया ना। अब यहाँ से जो है कि आप गुणनखंड कर सकते हैं विस्तार से, लेकिन मैं ट्रिक द्वारा बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो है या प्लस है यहाँ पर माइनस है, तो जो टूटेगा खंडवा एक प्लस में होगा एक किस में होगा माइनस में, तो एगो माइनस में हो एगो एगो प्लस में होगा एगो किस में होगा माइनस, यानी कि बड़का वाला प्लस में होना चाहिए छोटका वाला माइनस में, ठीक ना। तो अब ये बताइए हाई प्लस में हुआ एक माइनस में हुआ तब तो घटेगा, घटाने पर आपका तीन आना चाहिए, गुणा करने पर चौवन।
घटाने पर तीन, गुणा करने पर चौवन, तो नौ छः के चौवन, और तभी ना नौ में से छः घटाएँगे तो तीन होगा, हुआ ना। और हमको हर हाल में फाइंड करना है नंबर की संख्या, यानी कि एन का मान निकालना है ना। तो यही से ट्रिक द्वारा देखिए, तो एन बराबर यदि आप निकालना चाहते हैं तो क्या लिखेंगे जरा समझिएगा। ये जब प्लस ना है ना, ये जब प्लस ना है तो एन बराबर आप लेंगे तो हाई चिन्हवा चेंज हो जाएगा, माइनस ना हो जाएगा, ठीक है। आ है जब एन बराबर जब इसका लेंगे हाई माइनस में है तो चिन्हवा चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस छः। यानी कि ये रहा क्या ट्रिक द्वारा एन का गुणनखंड, यानी कि जो ट्रिक द्वारा गुणनखंड किए हैं मैं पहले ही बता चुका हूं, आपका विद्या मंदिर पर बताया गया था ट्रिक में द्वारा जो है गुणनखंड कैसे किया जाता है। और हाँ, पॉलिटेक्निक का जब मैं बैच चलाया था इस वीडियो में, आ, इस चैनल पर जब पॉलिटेक्निक का मैं बैच स्टार्ट किया था तो उसमें भी ट्रिक द्वारा गुणनखंड आपको बताया गया था, ठीक है। जो भी बच्चे हमारे पढ़े होंगे तो ये सब याद होंगे उनके, उनको सब ये सब याद होगा ट्रिक कि कैसे जो है कि ट्रिक द्वारा गुणनखंड किया जाता है। तो मेरे प्रिय छात्रों एन बराबर माइनस नौ हुआ और एन बराबर आपका क्या हुआ, छः। तो ये समझ में आया कि जो नंबर होता है कभी भी आपकी नंबर जो है कि माइनस में काउंट नहीं की जाती है, हमेशा एक दो तीन चार प्लस वाला लिया जाता है ना नंबर। तो ये आपका कैंसिल हो गया, यानी नंबर कितने होंगे, छः, यानी कि नंबर बराबर कितना होगा, छः। ये रहा आपका क्या आंसर। ये तो समझ में आ गया ना कि पदों की संख्या कुल कितनी है, छह है। और हाँ, ज्यादा बच्चों को ये ट्रिक नहीं समझ में आ रहा है तो मैं थोड़ा बेसिक से तोड़ देता हूँ, ठीक है। ये तो समझ में आ गया आंसर, जो ट्रिक द्वारा पढ़े होंगे उन सबको याद होगा, लेकिन मैं बेसिक से भी लेकर चल दे रहा हूँ कि सभी बच्चे एक जैसे नहीं होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप तोड़ेंगे तो एन स्क्वायर प्लस, इसको दो खंडों में तोड़ना है, इसको माइनस चौवन रहने दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस, यहाँ पर माइनस, तो बीच वाला चिन्ह आपका माइनस आएगा, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, तो बीच वाला चिन्ह माइनस आएगा। जब माइनस आएगा तो यहाँ पर कोई भी अंक रखेंगे तो घटेगा, जैसे यहाँ पर दो रख दिए, यहाँ पर पांच रख दिए तो घटेगा, ठीक है। अब घटाने पर आपका तीन आना चाहिए, गुणा करने पर छह, तो नौ छके चौवन, और गुणा करने पर, गुणा करने पर नौ छके चौवन हुआ और नौ में से छह घटेगा तीन, और साथ में जोड़ेंगे क्या, एन। हम बेसिक से समझा दे रहे हैं, इन दोनों में कॉमन ले लीजिए, दोनों में कॉमन एन हो जाएगा तो एक हो जाएगा एन प्लस नौ हो जाएगा, इन दोनों में कॉमन आपका छः हो जाएगा तो ये हो जाएगा एन प्लस छः नवा चौवन बराबर जीरो। दोनों कोष्टक में सेम राशि है तो एन प्लस एक नौ हो जाएगा और दूसरा होगा एन माइनस छः बराबर जीरो। तो एक बार यदि आप करते हैं मेरे प्रिय छात्रों की एन प्लस नौ बराबर यदि आप जीरो लेते हैं तो एन बराबर है, जब प्लस इधर जाएगा तो का माइनस, फिर यही जा यदि आपका हो जाएगा एन माइनस छः बराबर कितना जीरो, तो एन बराबर यही माइनस में इधर जाएगा तो प्लस छः। क्या नंबर जो है यही ना मैं जो है कि यही हम फाइंड किए थे मानना। अब देखिए विस्तार से यदि देखना चाहते थे इतना प्रोसेस बड़ा है और ट्रिक द्वारा आप फाइंड कर सकते हैं, तो कोई भी जो भी आपको इजी पड़े ना वही फार्मूला तुरंत लगा दीजिए, ठीक है। तो कभी भी संख्या माइनस में नहीं होती है तो हम लोग संख्या माइनस में नहीं प्लस में काउंट करते हैं ना, तो ये आपका हो गया प्लस कितना छः, ये रहा आपका क्या मेरे प्रिय छात्रों आंसर। यानी कि टोटल आपके जो है पदों की जो संख्या होगी आपकी छह होगी। तो ये कंफर्म है, ज्यादा तो समय लगा क्योंकि यहाँ पर दो ही दो चीजें बतानी पड़ी ना। चलिए तो बढ़ते हैं इसके बाद।
ये क्वेश्चन नंबर ग्यारह का पहला रहा। अब हम आपको लेकर चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह का दूसरा। बेसिक से अब गुणनखंड मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है, ट्रिक द्वारा गुणनखंड बताऊंगा, आप बेसिक से कर लेंगे इसे। तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों ये सब चीज़ें आपको अच्छी तरह से समझ में आ रही होंगी। और हाँ, वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय भी लगता है आपको। जितना, जैसे मान लीजिए हम लोग 20 मिनट का 30 मिनट का यदि वीडियो आपको देते हैं तो समझिएगा कि उसमें डेढ़ दो घंटे का समय लगता है, ठीक ना। चलिए यहाँ पर हम आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हम लोग दूसरा देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का दूसरा क्या है, कह रहा है कि बत्तीस अट्ठाईस चौबीस श्रेणी दे रखा है, बत्तीस अट्ठाईस चौबीस, ठीक है ना। आप लोग अपने बुक से क्वेश्चन को मिलाते रहें, कहीं मिस्टेक ना हो। बत्तीस अट्ठाईस चौबीस दे रखा है कि श्रेणी जो दिया है, ठीक है ना, श्रेणी जो दे रखी है, दिया है श्रेणी आपको स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा, बत्तीस अट्ठाईस चौबीस के यन पदों का योग। देखिएगा इसमें यन पदों का योग दे रखा है, यानी कि एस एन, यन पदों का योग दे रखा है, एस एन बराबर आपका दे रखा है 120, तो एन का मान वही सेम प्रोसेस आपको लेकर चलना है। देखिए इसमें भी एन का मान पूछ रहा है ना, तो सेम प्रोसेस हम लोग वही लेकर चलेंगे। तो आप तो अब खुद सोल्यूशन कर सकते हैं ना, आप तो अब खुद सोल्यूशन कर सकते हैं, लेकिन मैं सोल्यूशन करवा दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं। श्रेणी दे रखा है बाई सॉरी बत्तीस अट्ठाईस और क्या चौबीस, बत्तीस अट्ठाईस और क्या चौबीस, डैश डैश दे रखा है यन पदों का योग, तो यानी कि यन पदों का योग दिया है तो हाई समझते हैं ना हम लोग कि एस एन बराबर आपका दे दिया कितना एक सौ बीस, एस एन बराबर एक सौ बीस तो करे कि तो एन का मान वही नंबर आपको फाइंड करना है फिर ना। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, सेम प्रोसेस आपका वही चलेगा। तो पहला पद इसमें क्या हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, डी आपका क्या हो जाएगा अट्ठाईस माइनस कितना बत्तीस, तो घटाएंगे तो ये चार हो जाएगा, यानी कि चार वन चार आ रहा है क्या, ठीक है, चार वन चार नहीं, अब बत्तीस बड़ा है ना तो ये माइनस चार, चार वन माइनस चार, तो ये सब तो पता हो गया ना। चलिए तो पीडीएफ में आप देख सकते हैं भाई, पीडीएफ आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो बात करते हैं एस एन का, तो एस एन बराबर मैं पहले फार्मूला रखता हूँ एन बाई टू, कहता है कि टू ए है प्लस एन माइनस वन है आई इंटू क्या है डी, ये कंफर्म है ना इतना। इसके बाद एस एन का वैल्यू क्या दे रखा है एक सौ बीस इजकल टू, नंबर तो आपको पता करना है टू ए, ए का वैल्यू कितना है बत्तीस प्लस नंबर आपसे पूछ रहा है माइनस डी कितना है आपका माइनस चार, ये कंफर्म है ना, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इससे इसे मल्टीप्लाई करेंगे, दो दूनी के चार हो जाएगा, दो एकम दो, यानी कि एन इजकल टू हो जाए कोष्टक में हो जाएगा दो दूनी के चार, दो दूनी के चार और दो तीन क्या? छह, प्लस माइनस मल्टीप्लाई, जरा गौर से समझिएगा यहाँ पर मल्टीप्लाई, ये प्लस है ना, तो प्लस से माइनस में गुणा माइनस, माइनस हुआ, या ना डायरेक्ट जो है कि माइनस चार से इन दोनों में गुणा कर दी तो प्लस वाला हट जाएगा, तो डायरेक्ट माइनस चार से इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस चार एन और ये हो जाएगा माइनस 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 प्लस चार, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए 240 इजकल टू, अब देखिए चौसठ में चार जोड़िए अड़सठ हुआ, अड़सठ होगा ना, अड़सठ में एन से मल्टीप्लाई यानी कि अड़सठ एन माइनस एन से एन में यह हो जाएगा चार एन स्क्वायर। ये तो कंफर्म हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है, अड़सठ एन माइनस चार एन स्क्वायर, ठीक है ना। अब वही प्रोसेस से आप लेकर चलिए, इतना कंफर्म है। चलिए तो अब नहीं है तो आप इसको इधर लाइए, और उसमें इसको इधर ले गए थे ना, तो आप इसको जो है कि इधर भी ले सकते हैं, और मैं इसको इधर ले लेता हूँ, ठीक है। क्यों? अब आप सोच रहे होंगे सर उसमें तो इसको इधर ले गए थे, अब इसमें इसको क्यों इधर ले रहा है, तो अब मैं इसलिए ले रहा हूँ ताकि ये माइनस में है ना यानी स्क्वायर, तो आसानी से इधर करोगे तो क्या हो जाएगा प्लस। तो चलिए दोनों को उठाकर इधर कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो पहले देखिए इसको पहले लाइए प्लस, यानी स्क्वायर को पहले लाइए, तो ये माइनस इधर आएगा तो प्लस फोर एन स्क्वायर होगा, हाई माइनस प्लस में इधर आएगा तो माइनस अड़सठ एन, आई प्लस में है, आई आई तो इधर ही है ना, दो सौ चालीस बराबर कितना जीरो। ये आपको अच्छी तरह समझ में आया, ठीक है, इतना सब क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चार से सभी को डिवाइड करें तो एन स्क्वायर माइनस चार एकम चार हो जाएगा, चार सते अट्ठाईस एन हो जाएगा, प्लस चार छः के चौबीस और ये जीरो बराबर कितना हुआ जीरो। यानी टोटल जो वैल्यू आपकी फाइंड हुई मेरे प्रिय छात्रों गुणनखंड की, एन स्क्वायर माइनस एक सौ सत्रह एन प्लस कितना साठ बराबर क्या मिला जीरो। ये टोटल आपकी वैल्यू फाइंड हो गई, ठीक ना। ये तो टोटल आपका वैल्यू फाइंड हुआ। इसके बाद गुणनखंड वही ट्रिक लगाइए, ये आप विस्तार से कीजिए तो आप विस्तार से कर लेंगे, मैं ट्रिक लगा रहा हूँ, ठीक है। चलिए तो गुणा करने पर आपका साठ, है जब माइनस है यहाँ पे प्लस है ना, तो यहाँ पर जब प्लस, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर जब प्लस रहता है तो बीचवा में दोनों का माइनस हो जाता है। बीच वाला जो भी आप यहाँ पर चिन्ह रखेंगे दोनों क्या होगा माइनस होगा, ठीक ना। ये सब याद रखिएगा, आप गुणनखंड पढ़ेंगे तो आपको सब याद ही होगा। तो माइनस होगा तो गुणा करने पर आपका कितना होना चाहिए साठ, हाई दोनों दोनों माइनस हो गए तब तो जुड़ेगा, जोड़ने पर आपका सत्रह होना चाहिए। तो बारह पाँच, बारह पच्चीस साठ, अब बारह पाँच कितना होगा सत्रह, ठीक है ना। तो हाई हो जाएगा बारह, हाई हो जाएगा कितना पाँच, यानी कि माइनस बारह एगो माइनस कितना हुआ पाँच। तो नंबर फाइंड करें ना, तब तो नंबर क्या हो गया, नंबर बराबर हो जाएगा, हाई माइनस में तो चिन्ह चेंज कर रहे थे ना हम लोग, ये माइनस है तो प्लस बारह हो जाएगा, हाई हो नंबर आपका हो जाएगा, हाई माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस बारह, यानी कि दो नंबर आपके बारह हो गए, यानी कि या तो बारह होगा या कितना होगा पाँच। ये रहा आपका मेरे प्रिय छात्रों क्या आंसर, ठीक है। या तो बारह आएगा नंबर, या तो बारह नंबर होंगे या तो पाँच नंबर, दो मान नंबर फाइंड हो गए। तो उम्मीद है मेरे प्रिय छात्रों ये आपको अच्छी तरह से प्रत्येक चीजें समझ में आ गई हैं, ठीक है।
तो ये रहा क्वेश्चन नंबर बारह तक, क्वेश्चन नंबर ग्यारह तक के प्रश्नों का सोल्यूशन। इसके बाद हम आपको लेकर चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर बारह से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह से आपका तीन प्रश्न है, तीन प्रश्नों में से चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह तक ही प्रश्नों का ये सोल्यूशन रहने दीजिए। इसके बाद हम आपको बताएंगे क्वेश्चन नंबर बारह से, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन नंबर बारह में यदि आपके तीन क्वेश्चन हैं, तीन प्रश्नों का यदि सोल्यूशन कराया जाए तो बहुत प्रोसेस बड़ा होगा, क्योंकि इसमें दो दो पद निकालने हैं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स उम्मीद होगी कि ये जो भी मैं क्वेश्चन बताया हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ गया है। और हाँ, बारह प्रश्नों का सोल्यूशन इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि उसमें तीन क्वेश्चन है, तो लगभग आपका वीडियो जो है कि एक घंटे का हो जाएगा, क्योंकि उसमें ज़्यादा प्रोसेस है। आपको ए भी निकालना है, सार्वंतर भी फाइंड करना है, इसके बाद वहाँ पद भी निकालना है, ठीक है ना। तो इसीलिए जो है कि इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। और हाँ, अभी तक का वीडियो आपको अच्छा लगा होता तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, और हमारे साथ अभी तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा, ताकि जब भी आपके लिए नई वीडियो अपलोड की जाए आपको समय से नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।